Hello friends, welcome to my channel. आज आपके साथ मैं भिंडी आलू मसाला फ्राई की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। ये मैंने 200 ग्राम भिंडी ली है, इसे धो के पोंछ के सुखा के रखा है और इसके आगे पीछे की डंठल भी कट कर ली है। ये दो आलू को मैंने छील के रखा है धो के। दो प्याज को बारीक बारीक चॉप करके रखा है। ये पाँच से छः लहसुन है जिन्हें लंबा लंबा काट लिया है और तीन हरी मिर्ची है, दो लाल मिर्ची है। तो पहले हम भिंडी को कट कर लेते हैं। भिंडी को हम थोड़ा छोटे छोटे टुकड़े में ही कट करेंगे। अब आलू को भी हम चॉप कर लेंगे। आलू को भी हम बारीक ही काटेंगे। तो हमारे आलू और भिंडी दोनों ही कट चुके हैं। चलिए मसाला बनाते हैं। तो कढ़ाई को गैस पे चढ़ा दिया था, कढ़ाई गर्म हो चुकी है। अब इसमें दो चम्मच के करीब तेल ऐड कर देंगे और तेल को थोड़ा गर्म होने देंगे। तेल गर्म हो चुका है, यहीं पे एक चम्मच जीरा ऐड कर देंगे। जीरा को थोड़ा चटकने देंगे। तो जीरा हमारा चटक चुका है। अब यहीं पे ये लाल मिर्ची और हरी मिर्ची को ऐड कर देंगे और इन्हें थोड़ा सा भूनेंगे। तो देखिए मिर्ची हमारी थोड़ी भून चुकी है। अब यहीं पे लहसुन ऐड कर लेंगे और लहसुन को भी थोड़ा भून लेंगे। तो लहसुन भी हमारा भून चुका है, प्याज को ऐड कर देंगे और प्याज के साथ ही आलू को भी ऐड करेंगे ताकि प्याज के साथ आलू भी हमारे थोड़े सॉफ्ट हो जाएंगे। और इसे कंटिन्यू चलाते हुए ही भूनेंगे, क्योंकि यदि आलू और भिंडी को साथ में भूना जाए तो भिंडी का कलर काला हो जाता है, आलू पकने में टाइम लेता है। तो ये देखिए प्याज भी हमारी गुलाबी होने लगी है और आलू भी हमारे थोड़े भुन चुके हैं। तो थोड़ा सा आलू सॉफ्ट हो जाए तो ढक के पकाएंगे एक मिनट। चेक कर लेते हैं।
तो आलू हमारे थोड़े सॉफ्ट हो चुके हैं, क्योंकि आलू को थोड़ा भिंडी के साथ भी पकाएंगे। आलू को थोड़ा भिंडी के साथ भी पकाएंगे। अब यहीं पे हम भिंडी को भी ऐड कर देंगे और भिंडी को हम कंटिन्यू चलाते हुए ही भूनेंगे। और गैस की फ्लेम को मैंने मीडियम रखा है। भिंडी को हम बिल्कुल भी ढकेंगे नहीं, नहीं तो भिंडी का कलर जो है वो चेंज होने लगता है। और भिंडी को हम जब तक भूनेंगे जब तक इसका चिपचिपापन ख़त्म ना हो जाए। तो ये देखिए भिंडी का चिपचिपापन ख़त्म हो चुका है। अब हम मसाले ऐड करेंगे। आधा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर और थोड़ा सा काली मिर्च का पाउडर। और कोई मसाले हम ऐड नहीं करेंगे। एक अब यहीं पे आधा चम्मच नमक ऐड कर देंगे और इसको भी मिक्स कर लेंगे और इसे कंटिन्यू चलाते रहेंगे। तो आप देखिए कलर कितना अच्छा है भिंडी का और भिंडी बिल्कुल भी चिपक नहीं रही है। तो हमें ऐसी खिली खिली ही भिंडी बनानी है। और ये bhindi ki sabji को आप दाल चावल के साथ, रोटी के साथ, पराठे के साथ, जिसके साथ भी खाएंगे आपको बहुत ही टेस्टी लगेगी। तो देखिए भिंडी हमारी बन चुकी है। अब धनिया ऐड कर लेते हैं और गैस की फ्लेम को करते हैं बंद और धनिया को भी हम अच्छे से मिला लेते हैं। और मैं आपको प्लेटिंग करके दिखाती हूँ। तो देखिए कितनी ज़बरदस्त लग रही है ना bhindi aloo fry. तो आपको मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो कमेंट में बताइएगा, लाइक शेयर करिएगा। मैं आपसे फिर मिलूंगी एक नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।